सर हमारा Admit Card school वाले होल्ड कर रहे हैं और Admit Card हमें नहीं रिलीज कर रहे हैं, सर ऐसा क्यों हो रहा है? ऑफिशियली सीबीएसई का क्या कहना है, किन सिनेरियोज में स्कूल आपका Admit Card रोक सकता है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। आइए देखिए। तो सबसे पहली बात तो ये बताइए सर, क्या 75% attendance मैंडेटरी है या नहीं है, ये समझेंगे। बट उससे पहले ये समझो कि सीबीएसई का क्या कहना है, ऑफिशियली सीबीएसई इस के बारे में क्या बोलती है। ध्यान से देखो, सीबीएसई की गाइडलाइंस हैं कि भैया 75% attendance स्टूडेंट की होनी चाहिए, बट अगर उससे अटेंडेंस कम है, इन दैट सिनेरियो स्कूल्स को परफॉर्मा फिल करना होता है उन स्टूडेंट्स का और स्पेसिफाई करने होते हैं उनके नाम विद डॉक्यूमेंट्स। लाइक अब सर डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से होते हैं, डॉक्यूमेंट्स सुनो ध्यान से। देखो, अगर बच्चे की अटेंडेंस 75% से कम है, अगर किसी भी स्टूडेंट की अटेंडेंस 75% से कम हो रही है तो उसके क्या लॉजिक हो सकते हैं सर? या तो इलनेस रही होगी, कोई बीमारी की सिचुएशन रही होगी जिसकी वजह से बच्चा लंबे समय से स्कूल में नहीं आया। In that scenario medical documents की रिक्वायरमेंट होती है और फर्दर मेडिकल रिपोर्ट्स मांगी जाती हैं, like x-ray report, MRI report, right. इसके अलावा और क्या हो सकता है, कोई डेथ का सिनेरियो हो सकता है, loss of father and mother, in that scenario death certificate की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा और कोई ऐसा ही सिमिलर रीजन है तो कंसर्न अथॉरिटी का सर्टिफिकेट वो मांगते हैं, राइट। इसके अलावा अगर कोई स्टूडेंट स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में ज़्यादा इंडल्ज था पूरे साल, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में किसी कंपटीशन में भाग ले रहा था, स्पोर्ट्स के कंपटीशन में, राइट, तो उसके लिए तैयारी कर रहा था, तो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में ज़्यादा बच्चा अगर इन्वॉल्व है तो डेफिनेटली उसके भी स्पोर्ट्स अथॉरिटी के सर्टिफिकेट वहाँ पर लगाए जाते हैं। और यहाँ पर स्पोर्ट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए 60% तक की अटेंडेंस है और यहाँ पर रिलैक्सेशन भी देते हैं स्पोर्ट्स वाले स्टूडेंट्स को। तो डेफिनेटली इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं और जो सर्टिफिकेट्स हैं ये सबमिट करे जाते हैं बाय द स्कूल परफॉर्मा के अंदर, ठीक है। तो ये उन स्टूडेंट्स की डिटेल फिल करते हैं उस परफॉर्मा के अंदर जिनकी 75% attendance से कम है, ओके। स्पेसिफिकली उनका नाम जाता है उसके अंदर और उनके सर्टिफिकेट्स प्रॉपर तरीके से सबमिट किए जाते हैं, उनके रीजन सबमिट किए जाते हैं ताकि उनका Admit Card रिलीज हो जाए। और ये जनवरी के महीने में स्टार्टिंग में हो जाता है, तो परफॉर्मा ऑलरेडी स्कूल्स आपके सबमिट कर चुके हैं, अब Admit Card आने स्टार्ट हो चुके हैं स्कूल्स में, राइट। अच्छा, इसके बाद मैं कुछ जनरल बातें करना चाहूंगा। क्या 75% attendance मैंडेटरी है? देखो ध्यान से सुनना मेरी बात को। School to school, teachers to teachers, principal to principal, अलग अलग सिनेरियो यहां पर देखने को मिलते हैं। होता क्या है, स्कूल्स में टीचर्स जिस हिसाब से आपकी अटेंडेंस चढ़ाने वाले हैं, जिस हिसाब से वो आपका रजिस्टर मेंटेन कर रहे हैं, अटेंडेंस रजिस्टर मेंटेन कर रहे हैं, अगर वो डेली बेसिस पर आपकी प्रेजेंट सिनेरियो लगा रहे हैं, प्रेजेंट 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 आ रही है, तो भैया आपकी 75% attendance वहां से पूरी हो जाती है। इन दैट केस आपका Admit Card नहीं रुकेगा।
ओके, इसके अलावा और क्या सिनेरियो हो सकता है, मे बी हो सकता है कि किसी बच्चे के ड्यूज पेंडिंग है, फीस पेंडिंग है, तो इन दैट सिनेरियो वो आपसे फीस रिलीज करने के लिए बोलते हैं कि फीस हमारी पे कर दीजिए, देन आपको Admit Card दे देंगे। तो ठीक है, वो स्कूल की अपनी प्रॉब्लम है, इस तरीके से वो आप आप खुद ही उन, उन चीज़ों को टैकल कर सकते हो, खुद ही आप सामने से जाके उनसे बात करोगे, अकॉर्डिंगली वो आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा और क्या हो सकता है, इसके अलावा आपने <clears throat> कोई ऐसा स्टूडेंट है जो कि उसकी परफॉर्मेंस स्कूल में अच्छी नहीं रही, पूरे साल उसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी नहीं थी, उसके मार्क्स भी अच्छे नहीं आ रहे थे, और इसके अलावा वो स्कूल में भी इरेगुलर था, स्कूल में भी उसकी अटेंडेंस बिल्कुल नहीं थी, एबसेंट रहता था, स्कूल बंक कर लेता था, गोल करता था, राइट। तो इस केस के अंदर प्रिंसिपल और टीचर की सहमति के साथ ऐसे स्टूडेंट्स का Admit Card रोक लिया जाता है। बट बट ये बहुत रेयर केस है, बहुत रेयर केस है, Admit Card रोक लिया जाता है ताकि उनके स्कूल का रिजल्ट खराब ना हो। रीजन सिर्फ इतना है। तो दो रीजन है, ड्यूज पेंडिंग है, इसके अलावा आपका रिजल्ट हैम्पर नहीं होना चाहिए स्कूल का, बिकॉज अगले साल फिर से उनको स्टूडेंट्स को एनरोल करवाना है और वो रिजल्ट को अच्छा रखना चाहते हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट लग रहा है कि जिसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब है, बहुत ही ज़्यादा खराब है, इरेगुलर है, स्कूल भी नहीं आता, पढ़ाई में बिल्कुल पुअर है, तो ऐसे सिनेरियो में उनको रोक लिया जाता है। बट ये बहुत रेयर सर्कमस्टांस होता है बेटा, ऐसा नहीं होता है। सो 75% attendance as such mandatory नहीं है। स्टूडेंट अगर अच्छा पढ़ाई कर रहा है, अच्छी उसकी परफॉर्मेंस है, टेस्ट में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स की ऐसा भी सिनेरियो देखा गया है बेटा, अगर 75% से कम अटेंडेंस है ना, उनको बड़े प्यार से टीचर्स Admit Card रिलीज कर देते हैं और खुद ही उनकी अटेंडेंस मैनेज करते हैं, खुद ही उनकी प्रेजेंट शो करते हैं, 75% 75% attendance पूरी करके और उन बच्चों को प्रॉपर तरीके से Admit Card रिलीज कर देते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपकी कैसी ट्यूनिंग है टीचर्स के साथ, आपकी कैसी छवि है स्कूल में, प्रिंसिपल्स के साथ आपकी बॉन्डिंग कैसी है, कैसे आपको टीचर जानते हैं, राइट। अगर उनको लगेगा कि स्टूडेंट कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट करेगा या पढ़ाई में बिल्कुल वीक है, इस सिनेरियो में वो आपको थोड़ा सा लास्ट टाइम पे थोड़ा सा प्रेशर बनाएंगे, ठीक है, और आपको उनसे बात करनी चाहिए। ऐसे सिनेरियो में जाकर उनसे बात करो, समझो उनको वो क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है, उनको उनकी जो भी रिक्वायरमेंट है उनकी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करो और Admit Card को रिलीज करवाओ और मेक श्योर आपकी स्टडीज़ बहुत अच्छी चल रही होंगी। And all the best for your learning and examination. Stay tuned with us for more information. Like the video, subscribe the channel and share with your maximum friends. Thank you so much बच्चों। जय श्री श्याम।